सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे अब में तोह द्वे सोर राग हो राग या उमर व तेरी जाली अब में तोह द्वे सोर राग हो राग या उमर व तेरी जाली पुन्यात्मों ये मानुस जिनम कितना दुरलव है और मनुस जीवन के अंदर फिर सत गुरू मिलना ये अती दुरलव है शिरीमत भगवत गीता अध्धाय नमबर साथ के सलोक नमबर बारा से लेकर पंदरा तक गीता ग्यान दाता कहता है कि तो तिन्नों गुनों की बग्ची करते हैं रजगुन बरमासत गुन विसनुतम गुन शिर जी इस तर गुन में माया के दौरा जिनका ग्यान हरा दा चुका है वो मेरी भक्ती भी नहीं करते हैं उनके बारे में का है कि ये रक्स सबाव को धारन किये हुए मुनस्यों में नीच दूसीत करम करने वाले मूरक मेरी साधना भी नहीं करते ये कौन बोल रहा है श्रीमत बगुत गीता का ग्यान ये काल बोल रहा है ये बरम बोल रहा है ये सरपुरस बोल रहा है और श्री करसन के स्रीर में परवेश करके बोल रहा है प्रेतवत फिर ये कहता है साथ में जैके सोला से लेकर सोला सत्रा अठारा तीन स्लोकों में कहता है जो मेरी भक्ती करते हैं वो चार परकार के होते हैं अर्थार्थी, आर्थ, जग्यासू और ग्यानी है अर्थार्थी तो वो होते हैं जो धनलाब के लिए अनुष्ठान करते हैं धार्मिक अनुष्ठान तो जो बिर्म साधना है इज्यार परकार के बिर्म साधना करते हैं वो धार्मिक अनुष्ठान जो करते हैं वो वेदों के मंतरों से ही करते हैं वो किसी अन्य गरंथ का सहोग नहीं लेते वो जैसे जैगनेश जैगनेश देवा कहते हैं इस तरह के आर्थि वो नहीं करते जो ब्रह्म सादक हैं वो चैर परकार के हैं उनमें से अर्थार्थी और आर्थ और जग्यासू ये वेदों पर विस्वास करने वाले होते हैं चौथा गैनी अर्थार्थी तो ये है जो हर धनलाब के लिए कोई अनुशान करता है तो वेदों के मंतरों से ही करता कराता है ऐसे ही आर्थ जो संकट निवारन के दिये भी वेद मंतरों को ही आधार मानता है उन्हें का आधार से नश्रान करता है जग्यासू वो होता है जो वगवान के विलिए घर से निकलता है जैसे भी उनको संत मिलते हैं उनसे ग्यान ग्यान करके स्वेम वक्ता पाक जाता है अपना जीवन नास कर जाता है ये तीनों विर्थ कर दिये चौथा जो बता है ग्यानी है ग्यानी उसे कहते हैं जिसको ये पता लग गया कि मुनुस जीवन बार बार नहीं मिलेगा और मुनस्जीमन का मूल उदे से है आतम के लान करवाना और मोक्स प्राप्ति करना और उनको ये भी ग्यान हो जाता है कि मोक्स प्राप्ति केवल सम्रत वगवान उस कम्पलीट गौड अल्लाहु अक्बर की भक्ती करने से ही संभव है अन्य देवताओं की पूजा से नहीं तो गीता ग्यान दाता कहता है कि वो ग्यानी जो हैं वो मुझे अच्छे लगते हैं उनको मैं अच्छा लगता हूँ पिर ये हैं क्योंकि वो मेरी भक्ती करते हैं बिर्म की वो अन्य देवता में आस्था नहीं रखते लेकिन फिर साथ में जाय के अठारवे स्लोक में कहा है ये ग्याननी आत्मा जिन्होंने ये सोच लिया कि मुनस्जीवन बार बार नहीं मिलता मुक्स हुआ तो सफलता है इस मुनस्जीवन की अन्य था नहीं है और उनको ये भी ग्यान हो गया कि मुनस्जीवन बार बार नहीं मिलता और मुक्स के लिए केवल पूर्ण प्रमात्मा की भग्ती ही करनी होती है अन्य की नहीं तो इसमें क्या बता है कि इन चोथी परकार के जो ग्यानी है इनको चोथे जहे के बतिस और चोथीस मवरनित वो तत्वे दर्सी संत ना मिलने से इन्होंने अपने आप वेदों का निस्क्रस निकाल लिया यदुर्वेद अजहे नमबर चालिस के मंतर नमबर पंदरा में कहा है कि ओम कर्टू समर किलबे समर कर्टूम समर ओम नम का जाप काम करते करते सिमन करो विशेश कसक के साथ सिमन करो और मुनस जीवन का मूल करते जान के ओम का सिमन करो तो ये ओम नम है ब्रम का और उन्होंने गलती से मान लिया उस पूर्ण ब्रम का कम्पलीट गौड का परमक्सर ब्रम का आप कहते हैं गुरु बिन बेद पढ़ है जो प्राणी समझे न सारे रहे अग्यानी सत्गुरु बिन काहुन पाया ग्याना जो थो था बुस छड़े मूड किसाना गुरु बिन सत्गुरु बिन काहुन पाया ग्याना जो थो था बुस छड़े मूड किसाना गुरु बिन बेद पढ़ है जो प्राणी समझे न सार रहे अग्यानी अब यह जितने भी रिसी महरिसी आज तक हुए हैं यह कम्प्रीटली अग्यानी थे इनको तत्वस दर्शी संत वो गुरु नहीं मिले जो यजुर वेद ज्याय नंबर चालिस के मंतर नंबर दस में कहा है वेद ग्यानदाता वही है जो गीता ग्यानदाता ब्रह्म है सर पुरस है उसमें लिखा हुआ है कि कुछ तो परमात्मा के विसे में कहते हैं संभवात माने जनम लेकर आने वाला श्री राम श्री किरसन यह अन्य जो आठ या 24 आवतार बताए गए है 9 या 10 24 आवतार बताए गए उन्हों ऐसे आता है और कुछ मानते हैं ऐसमभवात वो जनम नहीं लेता उत्पन होता ही नहीं अर्थात वो अजनमा है निराकार है कुछ ऐसा बोलते है उसके विसे में कहा है कि परमात्मा साकार है निराकार है या जनम लेता है नहीं लेता है वो कैसा है उसकी जानकारी तत्वदर्सी संत धीरानाम लिखा उसमें धीरानाम जिनका ग्यान सथिर हो तत्वदर्सी संत बताते हैं उन से सुना इनकी बुदी पर पत्थर पढ़ गए के वेद ग्यान दाता तो कहता है कोई और है तत्वदर्सी संत है तो इन वेदों से हटकर ग्यान दे और यदुर्वेद द्यायर नंबर 40 के मंतर नंबर 17 में सफ़्ष किया है वेद ग्यान दाता कहता है कि ओपर मातमा तो प्रोक्स है वो तो गुपता है वेद ग्यान दाता स्विम कहता है यदुर्वेद द्यायर नंबर 40 के मंतर नंबर 17 में कि वो प्रमात्मा तो गुपत है वो तो प्रोक्स है उपर रहता है और मैं ब्रम हूँ मेरा ओम नाम है और मैं खम ब्रम एहम ओम खम ब्रम मैं ब्रम खम माने दिव आकाश रूपी ब्रम लोक मैं वहां रहता हूँ मेरा ओम नाम है तो पुन्यात्मा इसलिए प्रमेश्वर ने कहा अपने सुख समवेद में बाई गुरु बिन काहुन पाया ग्याना जो थो था बुस छड़े मूड किसाना गुरु बिन बेद पढ़ है जो प्राणी समझे नसार रहे अग्यानी तो यह सभी अग्यानी थे आज तक के जितने रिशी मेह रिशी मंडलेश्वर केवल उनस महाफुर्सों को छोड़ कर जिन को प्रमात्मा प्राप्त हुआ और प्रमात्मा उनके प्रियतन से प्राप्त नहीं हुआ वो अपने विद्धान अनुसार स्वयम ही आता है जैसे रिगवेद मंडल नंबर नो सुक्त श्यासी के मंतर चब्वीस और सटाइस में रिगवेद मंडल नंबर नो सुक्त ब्यासी मंतर एक दो तीन में रिगवेद मंडल नंबर नो सुक्त चम्मन के मंतर तीन में तूरानुए के मंतर एक मैं, रग्वेद मंदल नं". सुक्त 96 मंतर 16 से लेकर 20 में रगवेद मंदल नमबर 9 सुक्त 94 के मंतर 1 में रगवेद मंदल नमबर 9 सुक्त किचानवे के मंतर नमबर 2 में रगवेद मंदल नमबर 9 सुक्त 1 मंतर 8 और 9 में और भी अनेकों सिथानों पर हैं परमात्मा की महिमा लिखी है कि वो कवीर देव परमात्मा वो परमक्सर ब्रम है सर्व उत्पादक है सब आत्माओं का सरदन करने वाला भी वही है और सभी ब्रमंडों का सरदनार वही है और वो उपर के लोक में रहता है उपर के लोकों में रहता है सबसे उपर के लोक में रहता है वहां से गती करके आता है अथ से आत्माओं को मिलता है उनको उपदेश देता है तत्वग्यान सुनाता है और वो कवियों की तरह आसड़ करता है और अपने मुख कमल से उच्छे सोर में बोल बोल कर ये तत्वग्यान की अमरवानी लोकोक्तियों के मादम से, कविताओं के मादम से, सबदालियों के मादम से बोल बोल कर सुनाता है वो कवियों की तर्याशन करता है और एक परसिद कवी की भी उपाधी प्राप्ट करता है लोग कविताओं से बोलने के कारण कविताओं की माध्म से दोहों सुब्धालियों के माध्म से तत्व ग्यान परचार करने के कारण वो एक कवियों परसिद कवियों में से भी एक कवी कहलाता है लेकिन वो होता है परमात्मा पर लेकिन वो होता है